तो हेलो गाइस, कैसे हो। तो आज मैं Indian bike driving three D के अंदर एक ब्यूटीफुल सा park बनाने वाला हूं। तो आज की इस वाली वीडियो के आप जजेस होने वाले हो। आपको कमेंट करके बताना है कि आप इसको दस में से कितने नंबर देना चाहते हो। तो जल्दी से हम इस वाली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Park बनाने के लिए मैंने इस जगह को डिसाइड करा है क्योंकि ये हमारे घर के बिल्कुल पास में ही है और काफ़ी ज़्यादा प्लेन भी है। तो यहाँ पे हम अपने park को बनाते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी बाउंड्री बनाते हैं जो कि हम वॉल के साथ बनाने वाले हैं। और अभी Indian bike driving three D का एक और न्यू अपडेट आया था जिसके अंदर एक और न्यू वॉल ऐड हुई है जिसका चीट कोड है डब्ल्यू थ्री। तो यहाँ पे हमने डब्ल्यू थ्री के चीट कोड से एक वॉल स्पॉन कर लिया है। तो इसी तरीके से हम बाकी वॉल को भी स्पॉन कर लेते हैं। मैंने काफ़ी सारी वॉल को स्पॉन कर लिया है, पर अभी तक मैंने वॉल को स्पॉन करा है, इनको अभी सेट करना बाकी है जिसमें मेरे को काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो जल्दी से मैं इन सभी वॉल को सेट करके मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में। फाइनली मैंने park की बाउंड्री को रेडी कर दिया है। तो अब इसकी फ्रंट साइड बाकी है। तो मैंने सोचा है कि इसकी फ्रंट साइड में कुछ अलग सा करते हैं। तो यहाँ पे हम डब्ल्यू टू के चीट कोड से एक बड़ी वाली वॉल को स्पॉन कर लेते हैं। मैंने वॉल को स्पॉन तो कर दिया है। तो जल्दी से हम इस वॉल को उठा के पीछे लेके चलते हैं और इसको मैं park के बिल्कुल कॉर्नर में लगाने वाला हूँ और देखते हैं इसको लगाने के बाद park की लुक कैसी आती है। फाइनली मैंने वॉल को अच्छे से सेट कर दिया है। तो अब हम देखते हैं इसको थोड़ा दूर चल के कि वॉल कैसी लग रही है। तो यहाँ पे हमने वॉल जो लगाई थी वो सच में काफी बढ़िया लग रही है। तो इसी तरीके से हम दूसरी साइड में भी इस वॉल को लगा देते हैं। फाइनली मैंने वॉल लगा के इस पूरे एरिया को कंप्लीट कर दिया है जो कि सच में काफी बढ़िया लग रहा है। तो अब हमें इसके अंदर थोड़े पेड़ पौधे भी लगाने हैं, जब भी तो ये park लगने वाला है। तो इसको जल्दी से हम रेडी करते हैं। वॉल तो हमारी रेडी है पर park की एंट्री काफी खाली खाली लग रही है। तो यहाँ पे हम एक ट्री को लगाने वाले हैं जो कि काफी बढ़िया लगेगा। तो सबसे पहले हम एक प्लेटफॉर्म को स्पॉन कर लेते हैं पी इलेवन के चीट कोड से। प्लेटफॉर्म तो स्पॉन हो चुका है और ये काफी अच्छा भी लग रहा है। तो इसको हम थोड़ा जमीन के अंदर डाल देते हैं और फिर हम इसके ऊपर ट्री लगाएंगे तो काफी बढ़िया लगेगा। तो यहाँ पे हमने प्लेटफॉर्म को लगा दिया है। अब जल्दी से हम ट्री को स्पॉन करते हैं और इसके ऊपर लगा के देखते हैं कि कैसा लुक आता है। मैंने इस ट्री को स्पॉन कर दिया है। तो मैंने सेकंड वाले ट्री को स्पॉन कराया है। तो जल्दी से हम इसको उठाते हैं और इस प्लेटफॉर्म के ऊपर रख के देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से लगा दिया है। तो अब हम देखते हैं कि दूर से कैसा लगता है। ऐसे इसी ट्री को लगाने के बाद सच में काफी बढ़िया लुक आ रही है। तो इसी तरीके से हम दूसरी साइड में भी लगा देते हैं।
फाइनली हमारे park की एंट्री काफ़ी बढ़िया रेडी हो चुकी है। तो इसी तरीके से हम अंदर भी कुछ करने वाले हैं जिसकी वजह से हमारा park अंदर से भी काफ़ी भरा भरा लगने वाला है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दो तीन प्लेटफॉर्म को स्पॉन करने वाले हैं, फिर उससे कुछ अलग सा डिज़ाइन बनाएंगे जिससे काफ़ी अच्छी लुक आने वाली है। तो यहाँ पे हम सारे प्लेटफॉर्म को स्पॉन कर लेते हैं। मैंने प्लेटफॉर्म को स्पॉन कर लिया है, तो इसको हमें इस साइड में लगाना है एकदम कोने में, और इस वाले प्लेटफॉर्म को हम इससे थोड़ा नीचे करके लगाने वाले हैं। और लास्ट वाले प्लेटफॉर्म को मैंने कुछ इस टाइप से लगा दिया है, तो ऐसा लुक आ रहा है इसको लगाने के बाद। और इसी तरीके से मैं काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म बनाने वाला हूँ। तो जल्दी से मैं सारे प्लेटफॉर्म बना के मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में। फाइनली मैंने सारे प्लेटफॉर्म को स्पॉन कर दिया है। तो अब हमें इन पे एक एक करके ट्री को भी लगाना पड़ेगा। तो जल्दी से हम ट्री को स्पॉन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे ट्री को स्पॉन कर दिया है, तो जल्दी से हम इस ट्री को उठा के लगाते हैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं यहाँ पे बस एक ही ट्री को लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने ट्री को लगा दिया और देखो ट्री को लगाने के बाद कितना बढ़िया लग रहा है। बाकी ट्री को भी मैं इसी तरीके से लगा देता हूँ। प्लेटफॉर्म के ऊपर मैंने ट्री को स्पॉन कर दिया है, पर park के पीछे वाला एरिया मेरे को काफ़ी ज़्यादा खाली लग रहा था, इसलिए मैं यहाँ पे भी ट्री को स्पॉन कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं काफ़ी अलग अलग टाइप के ट्री को स्पॉन करने वाला हूँ। फाइनली मैंने इस park के अंदर काफ़ी सारे ट्री को स्पॉन कर दिया है और ट्री को लगाने के बाद इस park की लुक काफ़ी बढ़िया आ रही है। तो अब हम इस park के अंदर काफ़ी सारी चीज़ों को और भी स्पॉन करेंगे जिसकी वजह से इस park की लुक और भी बढ़िया आएगी। अब हम इस park को और भी डेकोरेट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं दो ट्री को स्पॉन कर देता हूँ और इसके बीच में हम डस्टबिन को स्पॉन करने वाले हैं। तो जल्दी से हम आरजीएस टूल को ओपन करते हैं और यहाँ पे एक डस्टबिन को स्पॉन करते हैं जो कि स्पॉन होता है पी सेवन की चीट कोड से। तो मैंने यहाँ पे डस्टबिन को स्पॉन कर दिया है। तो ये वाला डस्टबिन मेरे को काफ़ी बढ़िया लगता है, तो इसको मैं यहाँ सेंटर में लगाने वाला हूँ। तो कोई भी आएगा तो इसके अंदर कूड़ा फेंकेगा, जिसकी वजह से हमारे park के अंदर गंदगी नहीं होने वाली। तो यहाँ पे मैं तीन तीन डस्टबिन लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने डस्टबिन लगा दिया और ये वाला एरिया सच में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो सामने भी हम इसी तरीके से डेकोरेट करने वाले हैं। मैं यहाँ पे प्लेटफॉर्म का यूज करके कुछ अलग से डिजाइन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने प्लेटफॉर्म को स्पॉन कराया और जैसे मैं इसको जमीन के अंदर लेके जा रहा हूँ तो काफी बढ़िया सी लुक आ रही है। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे डिजाइन बनाता हूँ और ये डिजाइन बनने के बाद कुछ इस टाइप का लग रहा है। तो ये park की एंट्री है जिस पे चल के हम सीधा park के अंदर जाएंगे। तो आपको कैसा लग रहा है ये वाला डिजाइन? तो इसी तरीके से मैं इस डिजाइन को कंप्लीट करके मिलता हूँ।
फाइनली मैंने इस पैटर्न को कंप्लीट कर दिया और ये पैटर्न देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो मैं इसके सेंटर में कुछ अलग सी चीज़ करने वाला हूँ। तो जैसे park के अंदर आपको सैंड दिखती है वैसे ही मैं इसके अंदर कुछ बनाने वाला हूँ। पर हमारी गेम के अंदर कोई भी सैंड ब्लॉक का चीट कोड नहीं है। तो सबसे बढ़िया हम एच सेवन के चीट कोड से एक हाउस को स्पॉन करते हैं, फिर इसको हम धीरे धीरे करके ज़मीन के अंदर लेके जाएंगे। फाइनली मैंने हाउस को धीरे धीरे करके ज़मीन के अंदर डाल दिया है और इस वाले हाउस की रूफ का यूज़ करने वाले हैं हम एक प्लेटफॉर्म बनाने के लिए। मैंने हाउस को अच्छे से लगा दिया है और इसको लगाने के बाद काफ़ी बढ़िया लुक आ रही है। तो जैसे ही हम सामने से आएंगे तो काफ़ी बढ़िया लगेगा। तो हमारा ये एरिया तो रेडी है, पर अभी ये काफ़ी खाली खाली लग रहा है, तो इसलिए मैंने एक प्लेटफॉर्म को स्पॉन कर लिया है और इसको हम एकदम सेंटर में रखेंगे और इसके ऊपर मैंने एक वॉल को भी स्पॉन कर लिया। अब हम सेकेंड वॉल को भी स्पॉन कर लेते हैं। वॉल का यूज़ करके मैं कुछ इस टाइप का पैटर्न बनाने वाला हूं। तो यहाँ पे मैंने एक प्लस का साइन बना दिया है जो कि काफी बढ़िया लग रहा है। तो इसके बीच में हमें एक लैंप को स्पॉन करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लैंप को स्पॉन कर दिया है। अब जल्दी से हम इसको यहाँ एकदम सेंटर में लगा देते हैं। लैंप को हमने लगा दिया है और लगाने के बाद इसका कुछ लुक इस टाइप का आ रहा है जो कि सच में काफी बढ़िया है। अब हम कोने कोने में ट्री लगा देते हैं जिससे और भी बढ़िया लुक आने वाला है। फाइनली हमारा park बनकर रेडी हो चुका है और इसको मैंने और भी ज्यादा डेकोरेट कर दिया है। तो इसके एंट्री देखो कितनी बढ़िया लग रही है। तो यहाँ पे मैंने दो ट्री लगाए थे जो कि काफी बढ़िया है और यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म है जिस पे चल के हम park के अंदर जाएंगे। और मैंने इस प्लेटफॉर्म के साइड में लैंप भी लगाए हैं जो कि रात के टाइम भी यहाँ पर रोशनी रहे। फाइनली हमारा park बनकर रेडी है और आपको ये वाला park कैसा लगा मेरे को कमेंट करके बताना। तो आप इस park को दस में से रेट कर सकते हो कि आपको कैसा लगा। और ऊपर से ये वाला park कुछ इस टाइप का लगता है। तो अगर आपको ये वाला park अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।